आज की वीडियो में मैं आपके समक्ष लेकर आई हूँ Agatha series की अगली कहानी मोटिव वर्सेस अपॉर्चुनिटी। ये Tuesday night club series ही चल रही है अभी। ये इसकी पांचवी कहानी है और ये कहानी सुना रहे हैं मिस्टर पेड्रिक। मिस्टर पेड्रिक जो कि पेशे से एक वकील हैं। सबको लगता है कि मिस्टर पेड्रिक एक ऐसी कहानी सुनाएंगे जो लॉ से रिलेटेड हो या किसी डिस्प्यूट से रिलेटेड हो, लेकिन जो कहानी मिस्टर पेड्रिक सुनाते हैं वो बिल्कुल हट के है और बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। तो शुरू करते हैं इस कहानी का एक्सप्लेनेशन मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। कहानी की शुरुआत होती है जब मिस्टर पेड्रिक बताते हैं कि उनके एक बहुत ही जिगरी दोस्त हुआ करते थे, मिस्टर साइमन, जो कि काफ़ी अमीर थे। उनके पास बहुत बड़ा सा बंगला था, गाड़ी थी, सब कुछ था। नहीं था तो सिर्फ एक परिवार। उनकी पत्नी की मृत्यु बहुत पहले ही हो चुकी थी। बेटा युद्ध में मारा गया और बेटे की जो वाइफ थी, जब वो उसने जन्म दिया एक अपनी बच्ची को, तब उसमें उसकी डेथ हो गई। इनके पास सिर्फ उनकी एक पोती थी जिसे प्यार से ये क्रिस बुलाते थे। क्रिस जो थी वो बहुत ही प्यारी थी, लेकिन जब वो ग्यारह वर्ष की हुई तब उसे निमोनिया ने जकड़ लिया और उसकी भी डेथ हो गई। अब जो मिस्टर साइमन थे ये बिल्कुल अकेले हो गए दुनिया में और उसके बाद ये बेड रिडन हो गए, बहुत बीमार रहने लगे और यादों में खोए रहते थे क्रिस के। तब जब क्रिस भी नहीं रहती तब इनकी प्रॉपर्टी का क्या होगा। तब ये अपने तीन भतीजे और भतीजियों को अपने घर बुलाते हैं। भतीजा जो है उसका नाम है जॉर्ज, सबसे बड़ा है ये, फिर है भतीजी ग्रेस और फिर है मैरी। और ये डिसाइड करते हैं कि ये अपनी ती जो प्रॉपर्टी है ये इन तीनों में बराबर बांट देंगे। इसके लिए मिस्टर पेड्रिक को बुलाया जाता है और एक विल लिखी जाती है जिसमें हर को एक तिहाई हिस्सा मिलेगा। जॉर्ज जब बड़ा होता है तो वह पढ़ाई लिखाई करके जॉब करने के लिए बाहर चला जाता है। ग्रेस फिलिप नाम के एक बहुत ही स्मार्ट एजुकेटेड लड़के के संग शादी करके वो भी सेटल्ड हो जाती है और मिस्टर साइमन के पास रह जाती है सिर्फ मैरी, उनकी छोटी वाली भतीजी, बहुत ही डिवोटेड थी वो और अपने अंकल का बहुत अच्छे से केयर भी करती थी। कई वर्ष बीत जाते हैं। मिस्टर पेड्रिक को एक दिन राह चलते जॉर्ज मिलता है, मतलब सबसे बड़ा वाला जो भतीजा था मिस्टर साइमन का। तो वो मिस्टर साइमन का हालचाल पूछते हैं उनसे। जॉर्ज कहता है कि अंकल तो आजकल बहुत बेकार लोगों के बीच में फंसे हुए हैं और वो आत्माओं के जंजाल में फंस गए हैं। ये सुन के मिस्टर पेड्रिक को बड़ा अजीब लगता है। कहते हैं आत्माओं के जंजाल में फंस गए हैं मतलब क्या? तो कहते हैं उन्होंने घर पे एक मीडियम को रख रखा है जिसका नाम है मिसेस स्प्रैग। मीडियम वो लोग होते होते हैं जो आत्माओं को बुलाने का काम करते हैं। बताते हैं कि वो जो मिसेस स्प्रैग है वो क्रिस जो उनकी पोती थी उसकी आत्मा को बुलाती है और बहुत सारी बातें करते हैं मिस्टर साइमन उससे। ये सुन के मिस्टर पेड्रिक को बहुत झटका लगता है। जहाँ मिस्टर साइमन इतने पढ़े लिखे वेल एडुकेटेड थे तो वो कहाँ से ये आत्माओं के चक्कर में फंस गए। वो कहते हैं कि आप घर जाइए और देखिए क्या माहौल हो चुका है घर का।
समय निकाल के मिस्टर पेड्रिक जाते हैं मिस्टर साइमन के पास, जहां उनकी मुलाकात होती है मिसेस स्प्रैग से। मिसेस स्प्रैग बहुत ही एलिगेंट लेडी हैं और उनकी हर बातचीत में एक अदा है, एक स्टाइल है। वहीं मिस्टर साइमन जो है वो इतनी बातें बता रहे हैं अपनी पोती क्रिस की कि वो किस तरह से उनसे कांटेक्ट करती है और वह बहुत खुश है अपने माता पिता के पास, वह स्वर्ग लोक में है। लेकिन एक बात सुनकर मिस्टर पेड्रिक को बड़ा झटका लगता है जब उनके दोस्त उनसे ये कहते हैं कि उनकी पोती क्रिस कह रही थी कि मिसेस स्प्रैग बहुत ही अच्छी महिला हैं और वो बहुत प्योर सोल हैं। ये सुन के मिस्टर पेड्रिक को लगता है भला कौन आत्मा आकर जो मीडियम है, जो उसे बुला रहा है, उसकी तारीफ़ों के पुल बांधेगी। इसी पे उन्हें शक होने लगता है मिसेस स्प्रैग पे। वही उनके पति मिस्टर स्प्रैग भी वहीं रहा करते थे। उन्हीं जो मिस्टर साइमन है उन्हीं के पैसे पे दोनों ऐश काट रहे थे और काफ़ी पैसे भी ले रही थी मिसेस स्प्रैग। ये आत्मा का जो काम था वो करती थी। मिस्टर पेड्रिक डिसाइड करते हैं कि वो मिसेस स्प्रैग का भांडा फोड़ देंगे और इसलिए वो हेल्प लेते हैं एक साइंटिस्ट मिस्टर लॉन्गमैन की। मिस्टर लॉन्गमैन जिन्होंने बहुत सारी स्टडी की हुई है इसी फील्ड में, जो स्पिरिट से कम्युनिकेशन होता है उस फील्ड में। अब सोचते हैं मिस्टर पेड्रिक कि जब मिस्टर लॉन्गमैन यहाँ पर आएंगे तो वो तुरंत भाप जाएंगे कि मिसेस स्प्रैग एक फ्रॉड हैं और इस तरह से वो अपने दोस्त मिस्टर साइमन को उनके चंगुल से बचा लेंगे। ये सब उसके ऊपर नज़र रखने के लिए जो ग्रेस का हस्बैंड था मिस्टर फिलिप, उन्हें बुलाया जाता है कि वो एक नज़र बना के रखेंगे मिसेस स्प्रैग पर और मिस्टर लॉन्गमैन की भी वो हेल्प करेंगे। लेकिन यहाँ पर चाल उल्टी पड़ जाती है। मिस्टर लॉन्गमैन जब जाते हैं उनके सामने दो सियॉन्स होते हैं, दो बार क्रिस की आत्मा को बुलाया जाता है, लेकिन जब वो वापस जाते हैं और मिस्टर साइमन को चिट्ठी लिखते हैं तो उस चिट्ठी में वो मिसेस स्प्रैग की तारीफ़ करते हैं, कहते हैं ये बहुत प्योर सोल हैं और बहुत अच्छी मीडियम है और उन्हें बिल्कुल भी शक नहीं है कि ये एक फ्रॉड हैं। मिस्टर साइमन जब ये चिट्ठी पढ़ते हैं तो वो सब माजरा समझ जाते हैं कि किस तरह से मिस्टर पेड्रिक ने और फिलिप ने एक जाल बुना था मिसेस स्प्रैग को फंसाने के लिए, और उनका दिल टूट जाता है। वो कहते हैं कि इतनी अच्छी हैं ये मिसेस स्प्रैग, कैसे तुम लोग ने उन पर शक किया और उनको फंसाने के लिए मिस्टर लॉन्गमैन को बुलाया। इतने दुखी हो जाते हैं कि वो बेड रिडन हो जाते हैं, वो उठ ही नहीं पाते हैं बिस्तर से। और कुछ दिनों के बाद वो मिस्टर पेड्रिक को बुलाते हैं अपने वकील को और वो कहते हैं कि मैं एक विल दोबारा बनाना चाहता हूँ, एक नई विल लिखना चाहता हूँ। मिस्टर पेड्रिक आते हैं, रात का समय था, मिस्टर साइमन लेटे हुए थे। लेटे लेटे ही वो एक पन्ना मांगते हैं मिस्टर पेड्रिक से, एक ब्लैंक पेपर, ऐसी सामान्य सा कागज़ था वो वो देते हैं मिस्टर पेड्रिक। तो जो उनकी मेड थी एमा, जो वहाँ काम करती थी, उसको और अपने कुक को ये बुलाते हैं कि जो गवाही का काम है ये दोनों एमा और उनके कुक और मिस्टर पेड्रिक करेंगे कि जब वो विल लिख रहे हैं तो ये तीनों गवाह रहेंगे और साइन भी करेंगे। एमा से मिस्टर साइमन अपना वो फाउंटेन पेन मांगते हैं जिससे वो विल लिखेंगे। एमा लेफ़्ट वाला ड्रॉर खोलती है तो मिस्टर साइमन कहते हैं कि लेफ़्ट ड्रॉर में नहीं, राइट ड्रॉर में ही मेरा पेन रहता है। लेकिन एमा कहती है कि नहीं सर, लेफ़्ट ड्रॉर में आपका पेन रखा है, शायद गलती से आपने गलत ड्रॉर में रख दिया होगा। एमा वो पेन निकाल के मिस्टर साइमन को देती है। मिस्टर साइमन उसमें अपनी प्रॉपर्टी का बड़ा हिस्सा मिस्टर और मिसेस स्प्रैग के नाम कर देते हैं और जो कुछ भी प्रॉपर्टी बची थी वो तीनों भतीजे भतीजियों में बांट देते हैं। ये सब देख के मिस्टर पेड्रिक को बहुत दुख होता है कि किस तरह उनके दोस्त को वो बचा नहीं पाए और मिसेस स्प्रैग जो थी वो अब वो उनका जो मिशन था वो पूरा हो गया कि किस तरह से उन्होंने प्रॉपर्टी को उनके कब्ज़ा कर लिया। लेकिन कुछ भी कर नहीं सकते थे मिस्टर पेड्रिक क्योंकि वो वकील थे, उन्हें तो वही करना था जो मिस्टर साइमन कहेंगे। वो लिखकर जो विल थी एक फोल्ड करके एक ब्लू कलर के एनवेलप में रख के मिस्टर साइमन दे देते हैं मिस्टर पेड्रिक को। मिस्टर पेड्रिक उसे अपने लॉन्ग कोट में रख लेते हैं। लेकिन जब वो कमरे से निकलने लगते हैं तो एमा उन्हें पीछे से आवाज़ देती है, कहती है सर आपका जो एनवेलप है वो तो यहीं गिर गया है। देखते हैं मिस्टर पेड्रिक की हड़बड़ी में उन्होंने ठीक से शायद एनवेलप अंदर नहीं रखा था कोट के, तो वो एनवेलप वहीं पे गिर गया था। वही ब्लू कलर का एनवेलप था, वो उठा के ठीक से अपने कोट में रख लेते हैं। फिर ये नीचे जाते हैं। इनका मन बहुत ज़्यादा उदास था और ये सोच रहे थे किस तरह वो अपने दोस्त को आखिर नहीं बचा पाए। जब ये नीचे जाके कोट अपना हैंग कर देते हैं और कॉफ़ी पीने चले जाते हैं। जब कॉफ़ी पी के आते हैं मिस्टर पेड्रिक तो देखते हैं मिसेस स्प्रैग उनके कोट के पास झुक के कुछ रख रही हैं। ये बहुत तेज़ चौंक जाते हैं क्योंकि विल उसी में रखी थी। जब ये पास में आते हैं तो देखते हैं वो ब्लू कलर का एनवेलप फिर से ज़मीन पे गिरा हुआ है। ये घूर के देखते हैं मिसेस स्प्रैग को। मिसेस स्प्रैग समझ जाती हैं कि उनकी गलती पकड़ी गई है, लेकिन वो सोफ़ा को ठीक करने का बहाना करते हुए वहाँ से जल्दी से चली जाती हैं और मिस्टर पेड्रिक फिर से वो ब्लू एनवेलप उठाते हैं और अपने कोट में वापस रख लेते हैं। फिर ये चले जाते हैं अपने ऑफिस। अपने ऑफिस में वो ब्लू एनवेलप निकाल के टेबल पे रखते हैं। तभी उनसे मिलने के लिए मिस्टर स्प्रैग आ जाते हैं। मिस्टर स्प्रैग बहुत चिकनी चुपड़ी बातें करते थे, बहुत तारीफ़ें करते हैं मिस्टर पेड्रिक की और कहते हैं कि वो एक कॉफ़ी पीना चाहेंगे। मिस्टर पेड्रिक बुलाते हैं अपने पर्सनल असिस्टेंट को, लेकिन वो शायद वहाँ डेस्क पे नहीं थी, तो उसे बाहर कहने के लिए मिस्टर पेड्रिक कुछ मिनटों के लिए रूम से बाहर जाते हैं। आते हैं तो ब्लू एनवेलप वैसा का वैसा ही टेबल पे रखा था। वो उसे उठाते हैं और अपनी तिजोरी के अंदर रख देते हैं।
लगभग एक महीने का समय बीत जाता है और एक रात मिस्टर साइमन नहीं रहते, उनकी डेथ हो जाती है। जब उनकी डेथ होती है तो फिर धीमे धीमे करके उनके जो रिलेटिव्स थे, उनके जो नेफ्यू नीसेस थे, वो कहते हैं कि जो भी अंकल ने विल लिखी है वो उन्हें मंजूर है और सबके सामने वह विल पढ़ी जाए। अब यहाँ पर कहानी में ट्विस्ट आता है, जो कि मिस्टर पेड्रिक जब अपने लॉकर में से वो ब्लू एनवलप निकाल के लाते हैं और सबके सामने खोलते हैं वो विल पढ़ने के लिए, तो वो एक ब्लैंक पेपर था, उस पर कुछ लिखा ही हुआ नहीं था। जो भी कुछ लिखा था उसमें कुछ भी नहीं था, सब कुछ इरेज हो चुका था, जैसे ना साइन थी उस पर एमा की और कुक की और मिस्टर पेड्रिक की। मिस्टर पेड्रिक को बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी होती है अपने ऊपर, उन्हें ये लगता है कि कहीं कोई शक ना करे उनके ऊपर कि उन्होंने उसे ब्लैंक पेपर से रिप्लेस कर दिया था। अब ऐसी कंडीशन में जो पहली विल थी मिस्टर साइमन की, वही कार्यरत रहती है और इस तरह से मिसेस स्प्रैग को उसमें से कुछ भी हिस्सा नहीं मिलेगा और तीनों प्रॉपर्टी ग्रेस, जॉर्ज और मैरी में ही बटेगी। कहानी यहीं पर रोक देते हैं मिस्टर पेड्रिक और सबसे पूछते हैं कि बताओ आखिर क्या हुआ, क्या मेरी गलती थी, क्या मैंने ही वहाँ पर गलत कागज़ अंदर रखा? सब लोग अपने अपने तर्क देना शुरू करते हैं। सबको पहले शक होता है मिसेस स्प्रैग पे। सब लोग कहते हैं कि देखो मिसेस स्प्रैग ने तुम्हारे कोट से वो एनवलप निकाला था, शायद ब्लैंक पेपर रख दिया हो। लेकिन इसके पीछे कोई मोटिव नहीं था, क्योंकि उसमें तो लिखा हुआ था कि एक बड़ा हिस्सा प्रॉपर्टी का मिस्टर साइमन ने उनके नाम पे रख दिया था। फिर बात उठती है कि मिस्टर स्प्रैग जो कि ऑफिस में गए थे और तीन मिनट के लिए मिस्टर पेड्रिक कॉफ़ी का ऑर्डर देने के लिए बाहर गए थे, तब वो ब्लू एनवलप टेबल पे ही था। क्या उन्होंने ब्लैंक पेपर से बदल दिया उसे? लेकिन यहाँ पे जैसे कहानी का नाम है मोटिव वर्सेस अपॉर्चुनिटी, उनके पास भी अपॉर्चुनिटी थी, मिस्टर स्प्रैग के पास, वो बदल सकते थे, लेकिन कोई मोटिव नहीं था। क्यों बदलते वो? उनको तो प्रॉपर्टी का एक बड़ा हिस्सा मिल रहा था, उनकी चाल कामयाब हुई थी, इसीलिए वो भी ऐसा नहीं करेंगे। अब शक जाता है एमा के ऊपर, क्योंकि जब मिस्टर पेड्रिक निकल रहे थे रूम से तब एमा ने ही वो ब्लू एनवलप उठा के उन्हें दिया था कि उनके हाथ से छूट गया। लेकिन इस पर मिस मार्पल कहती हैं कि जो मिस्टर पेड्रिक की एक वकील की निगाह होती है वो बहुत पैनी होती है और एमा जैसी हाउसमेट इतना बड़ा खतरा नहीं मोल लेगी, ऐसी बातें सिर्फ मूवीज़ में होती है। उसी समय एक ब्लू कलर का एनवलप ले आना, उसको वैसे ही वहाँ पे गिरा देना और मिस्टर पेड्रिक की नज़रों से वो बच जाता, ये पॉसिबल नहीं था। इसीलिए एमा ने भी वो जो एनवलप था वो नहीं बदला था। तो फिर आखिर राज क्या था, एनवलप बदला किसने, आखिर किसका मोटिव था जो सक्सेसफुल हो गया था? अब बात आती है कि मिस्टर फिलिप, मिस्टर फिलिप जिनको कुछ भी नहीं मिल रहा था, हो सकता है वो कागज़ उन्होंने बदल दिया हो। उनके पास मोटिव था लेकिन उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। वो अगर बदलते तो उनके ऊपर शक जाता कि शायद उन्होंने बदला होगा, लेकिन उनको अपॉर्चुनिटी मिली ही नहीं क्योंकि वो ब्लू एनवेलप कभी भी उनके हाथों में नहीं आया। तो फिर राज क्या था?
राज अंत में खोलता है, मिस्टर फिलिप ही खोलते हैं ये राज, जो कि एक महीने के बाद वो मिस्टर पेड्रिक को एक चिट्ठी लिखते हैं और इस तरह से मिस्टर पेड्रिक खुलासा करते हैं उस राज का कि क्या हुआ था उस विल के साथ। मिस्टर फिलिप ढके छुपे अल्फाजों में मिस्टर पेड्रिक को एक चिट्ठी में लिख के बताते हैं कि एक मेरा दोस्त था जिसकी एक बहुत ही फेथफुल सर्वेंट थी। उस दोस्त को शक था कि उसके पिता प्रॉपर्टी में उसे हिस्सा नहीं देंगे और वो प्रॉपर्टी गलत हाथों में चली जाएगी, इसीलिए उसने अपनी जो मेड थी उसको एक फाउंटेन पेन दिया। उसके अंदर ऐसी इंक भर दी जो कुछ दिनों के बाद गायब हो जाती है। दरअसल ये जो इंक होती है ये स्टार्च सॉल्यूशन में थोड़ा सा आयोडीन डाल के बनती है, लेकिन पंद्रह दिनों के बाद वो जो आयोडीन होता है वो भी उड़ जाता है, नील का रंग भी उड़ जाता है और जो स्टार्च था वो वापस कागज़ में घुस जाता है। इसीलिए ऐसा लगता है कि वो कागज़ वापस ब्लैंक हो गया है। मिस्टर फिलिप कहते हैं कि वो फाउंटेन पेन जो था रिप्लेस कर दिया जाता है उस पेन से जिससे उसके पापा लिखा करते थे, और जब पापा जब विल लिखने के लिए पेपर मांगते हैं पेन, तो उनकी जो मेड थी वो वही स्टार्च सॉल्यूशन से भरा हुआ पेन उनको देती है। उसके पापा वो विल लिख देते हैं जो विल पंद्रह बीस दिनों के बाद गायब हो जाती है और इस तरह से उसकी प्रॉपर्टी गलत हाथों में नहीं जाती। मिस्टर पेड्रिक कहते हैं कि इस तरह से मुझे समझ में आया कि उस रात क्या हुआ था। उस रात जब एमा पेन देने गई थी मिस्टर साइमन का, तो मिस्टर साइमन ने कहा था कि राइट ड्रॉर में पेन है, लेकिन पेन तो लेफ्ट ड्रॉर में मिला था। और फिर कहा था एमा ने कि आपने गलती से शायद इस ड्रॉर में पेन रख दिया हो। दरअसल मिस्टर फिलिप ने एमा को स्टार्च सॉल्यूशन से भरा हुआ पेन दिया था और कहा था जब भी उसको शक हो कि मिस्टर साइमन विल अपनी चेंज करने वाले हैं या तुम लोग को टेस्टिमनी के लिए साइन करने के लिए अगर बुलाया जाएगा, गवाही देने के लिए बुलाया जाएगा, तब तुम लेफ्ट ड्रॉर वाला पेन ही उनको दोगी। एमा जो कि इतनी फेथफुल सर्वेंट थी वो अपने मालिक का कहना मानती है और एंड टाइम पे वो पेन बदल कर मिस्टर साइमन को देती है। मिस्टर साइमन विल लिख देते हैं। और जब ब्लू एनवलप में वह विल लिख कर रखी गई थी तब वह विल मिसेज स्प्रैग ने भी पढ़ ली थी, उनके ओवरकोट से निकाल के मिस्टर पेड्रिक के। लेकिन जब देखा कि प्रॉपर्टी का बड़ा हिस्सा उन्हें मिल रहा है तब चुपचाप से उन्होंने वह विल फोल्ड करके वापस रख दी। और जब मिस्टर स्प्रैग मिलने गए मिस्टर पेड्रिक से उनके ऑफिस में, तब भी उन्होंने विल पढ़ी, उसको डबल चेक कर लिया कि हाँ उन्हें ही मिल रहा है प्रॉपर्टी का बड़ा हिस्सा, लेकिन तब तक वह इंक डिसअपियर नहीं हुई थी। वो एनवलप रख दिया गया था उस तिजोरी के अंदर जो लगभग एक महीने के बाद सब कुछ लिखा हुआ उसका इरेज हो चुका था। इस तरह से ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सी एक कहानी ख़त्म होती है जिसमें मोटिव तो था लोगों के पास, लेकिन किसी को अपॉर्चुनिटी नहीं मिली और जिसको अपॉर्चुनिटी मिली उसके पास कोई मोटिव नहीं था। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें और जुड़े रहें आगे की कहानियाँ सुनने के लिए। Thanks for listening, bye for now.